नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, एक बार फिर से आपका स्वागत। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश के टीचर्स अवार्ड के बारे में। हर साल जो है पाँच सितंबर को अध्यापक दिवस के अवसर पर हिमाचल के प्रबुद्ध अध्यापकों को, जो किसी विशेष कार्य के लिए प्रसिद्ध होते हैं, उनको जो है स्टेट अवार्ड दिया जाता है। जी हाँ, वो स्टेट अवार्ड जिन विषयों पे दिया जाता था, जिन बिंदुओं पे दिया जाता था, उसमें कुछ परिवर्तन किए गए हैं और उन जो नए परिवर्तन है, अब जो है उन्हीं बिंदुओं के आधार पे जो है स्टेट टीचर अवार्ड है वो दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Himachal Pradesh state teacher award policy में जो परिवर्तन है उनके बारे में इस वीडियो में। सबसे पहले तो इसमें जो है, पहले की अगर हम बात करें तो एसीआर जो एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट है उसके आधार पे जो है उनका जो रिकॉर्ड होता था उस बेस, उसको बेस मान के उनको अंक मिले, मिलते थे एसीआर के। अब जो एसीआर के कोई भी अंक नहीं दिए जाएँगे स्टेट अवार्ड बढ़ने के लिए। ये पहली बार हुआ है। एसीआर केवल गुड रहनी चाहिए, मतलब जो annual confidential report that is given by the head of the institute, उसके द्वारा जो भी रिकॉर्ड दिया जाता है, एसीआर भरी जाती है, वो बस गुड होनी चाहिए। वहां पे अब उसके नंबर नहीं मिलने वाले हैं। नंबर दो, नंबर दो पे हम बात करें तो इसमें जो पहली बार नॉमिनेशन का भी प्रावधान किया गया था। पहले क्या होता था, अध्यापक को जो है खुद इसके लिए अप्लाई करना पड़ता था, व्यक्तिगत रूप में इसे नॉमिनेशन अपना भरना पड़ता था, परंतु अब जो है नॉमिनेशन का जो पैटर्न है उसमें थोड़ा परिवर्तन किया गया है। अब स्कूल एसएमसी, कोई फेलो टीचर, स्कूल प्रिंसिपल या एनजीओ इत्यादि भी किसी अध्यापक का नॉमिनेशन स्टेट अवार्ड के लिए कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नॉमिनेट होने वाले शिक्षक को अपने अवार्ड के लिए प्रेजेंटेशन देनी होगी। साथ में शिक्षा सचिव की अध्यक्षता में बनाई गई कमेटी के सामने इंटरव्यू भी देना होगा। एक नया प्रावधान इसमें जोड़ा जा रहा है कि शिक्षक जिन बच्चों को पढ़ा रहा है उनमें उनसे भी असेसमेंट करवाई जाएगी। संबंधित स्कूल आ, मतलब ये है कि संबंधित स्कूल में शिक्षा विभाग की टीम जाएगी और बच्चों से बात करेगी। नई पॉलिसी में एसीआर के नंबर को खत्म कर दिए गए हैं। शर्त सिर्फ इतनी है कि एसीआर आपकी गुड होनी चाहिए। नई नीति में शिक्षक का रिजल्ट देखा जाएगा। यदि शिक्षक का यदि शिक्षक एक सब्जेक्ट पढ़ाता है तो उस सब्जेक्ट का रिजल्ट, यदि प्रिंसिपल है तो पूरे स्कूल का रिजल्ट देखा जाएगा। यदि रिजल्ट पचास फीसदी से कम है तो उस स्थिति में आपको कोई भी अंक नहीं मिलेंगे। यदि रिजल्ट इससे ऊपर है तो आपके अंक बढ़ते जाएंगे। कुल मिला के बात यह है कि स्कूल का जो रिजल्ट है, अगर आप वहां उसको बेटर करते हैं एनी how, वो आप सभी जानते हैं कैसे आप बेटर करेंगे। तो तो उस स्थिति में आपको आपको जो है ज़्यादा अंक मिलने वाले नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है? इस पॉलिसी में परिवर्तन के ड्राफ्ट को शुक्रवार को कैबिनेट में रखा गया और मंत्रिमंडल में इस शिक्षा सत्र से लागू करने के निर्देश दिए गए हैं। मतलब ये है, अब इस कैबिनेट में भी पारित किया गया और इसी सत्र से इस जो नई पॉलिसी है, जो स्टेट अवार्ड की नई पॉलिसी है, उसमें जो अमेंडमेंट किए गए हैं, उसी के आधार पर ही अब जो है पहली बार जो है स्टेट अवार्ड मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये कुछ बिंदु थे जिन, जिनके बारे में आपसे चर्चा की। अब दिक्कत वाली बात यहाँ पे देखिए क्या होती है। दिक्कत वाली या समस्या वाली बात जो यहाँ पे मुझे मेरा अपना ओपिनियन है, ये है कि कई अध्यापक ऐसे होते हैं कई बार कि जो स्टेट अवार्डी बन जाते हैं, परंतु वास्तव में उनकी स्थिति स्टेट अवार्डी की नहीं होती है। हर कुल मिला के मैटर को पॉलिटिसाइज किया जाता है, आप सभी जानते हैं इसमें इतना ज़्यादा क्या बोलते हैं डीप जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं मैं किसी के एंगेज नहीं बोल रहा हूँ, परंतु जो वास्तविकता है वो थोड़ी आ, आप सभी के सामने उसको रखने का प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब देखिए दिक्कत क्या है, नया जो प्रावधान है इसमें नॉमिनेशन है, चलो नॉमिनेशन दिए तो दे दिया, मेरे साथी फेलो ने दे दिया, एसएमसी ने दे दिया, एनजीओ ने दे दिया, हेड ऑफ the institute ने दे दिया, प्रिंसिपल ने दे दिया है, आपको नॉमिनेट तो किया गया है कि इस अध्यापक को टीचर अवार्ड मिलना चाहिए, परंतु उसके बावजूद आपको उसके लिए प्रेजेंटेशन देनी पड़ेगी। जी हाँ, अपनी प्रेजेंटेशन देनी पड़ेगी, प्रस्तुति प्रदर्शन करना पड़ेगा, प्रस्तुति प्रदान करनी पड़ेगी, और वो भी शिक्षा सचिव के सामने। अपनी प्रेजेंटेशन के अलावा जो आपका इंटरव्यू होगा, और वो इंटरव्यू भी आपको कहीं ना कहीं इफेक्ट करेगा कि आप टीचर स्टेट अवार्ड लेने के लिए हाँ डिजर्व है या नहीं है, उसके बाद ही किसी अध्यापक को स्टेट अवार्ड दिया जाएगा। कुल मिला के जो नया प्रावधान है, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि नया प्रावधान में कुछ बढ़िया होने वाला है, और जो डिजर्विंग जो टीचर्स है वो स्टेट अवार्डी बनेंगे आने वाले समय में। आज तक भी बने, ऐसा नहीं है कि जो आज तक पहले बने वो डिजर्विंग नहीं है, मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ, वो डिजर्विंग थे तभी तो उनको मिले, परंतु प्रावधान नए हुए तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं इस पॉलिसी को बेटर बनाने का प्रयास सरकार के द्वारा किया गया है, शिक्षा विभाग के द्वारा किया गया है। हालाँकि इस प्रकार के परिवर्तन समय समय में होते रहते हैं और होने भी चाहिए, नए नए इनोवेशन आने चाहिए शिक्षा जगत में, परंतु कुल मिला के बात यही है कि एक सही या डिजर्विंग कैंडिडेट को जो है स्टेट अवार्ड मिलना चाहिए, टीचर स्टेट अवार्ड मिलना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आज का वीडियो इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, नमस्कार।